उस्तक का नाम हमारा स्वास्ति संकट और उसका समाधान लेखक पंडिक श्री राम शर्मा आचारिय यह प्रगती का युग कहा जाता है। बुद्धि कौशल से मनुशनी आर्थिक व्यज्यानेक तथा सुविधा साध्नों की अभिवृद्धी में आश्चर जनक उन्नती की है। पर जहां तक व्यक्ति का तेवं सामाजिक जीवन की स्थिती का संबंध है, निश्चित रूप से हम पिछरते ही चले गए हैं। इस त विधा साधन बढ़ें, उसी अनुपात से मनुश्य की सुक्षान्ती, प्रगती और समृद्धी का पथ प्रशस्त हो। किन्तु वैसा देखनी में नहीं आता। लंबी अतीत की बात जाने दें और 150 वर्ष पूरु के जो व्यक्ति अभी जीवित हैं, उनके बच्पन में ज निशिधात्मक बदलाव हुआ है। विक्रुती, पतन, शोप, संतोष और द्वेश दुर्भाव की ओर कितनी तेजी से बढ़ी हैं। इन 500 वर्षों में धन दौलत बहुत बढ़ी है। विकास के अनेक साधन बढ़ी हैं। साधन, डाक, तार, व्यवसाई के साधन, कार खाने, नौकरी के क्षेत्र, मनुरंजन, ग्रहादी में भारी वृध्धी हो जाने के फलस्वरूप, जलसाधरन की सुक्षान्ती में उसी अनुपात से वृध्धी होनी चाहिए थी। और आज का मनुश्य सौवर्ष पूर्व वालों की तुल्ना में अधिक सुखी एवं समुन्नत दिखाई देना चाहिए था, पर देखा इसके ठीक विप्रीच जाता है। जहां साधरन व्यक्ती 20-30 मील पैदल आसानी से चल लेते थे, बैल ना होने पर क्रिशी कारियों में स्वैम उसकी स्थान पूर्थी कर लेते थे, एक से रन आसानी से हजम कर लेते थे, वहां अब एक दो मील चलने के लिए भी सवारी का सहारा तक ना पड़ता है। शारिरि मारे मारे फिरती हैं, उसमें श्रम से घबराहट ही प्रधान कारण हैं। खेती का श्रम उन्हें अखरता है, शरीर उसमें असमर्थता अनुभाव करता है। यह अशक्तता इतनी व्यापक होती जाती है कि चार-छे दिन के लिए कोई बुखार खासी का शिकार हो जाए, तो समहलने में महीनों का समय चाहिए। जहां कुछ समय पूर्व लोग महीनों जूडी तिजारी का प्रकूप सहते हुए हल चलाते और कृशी कारे करते रहते थे, वहां जीवनी शक्ती के अभाव में अब सामने रोगों का मुकाबला कर सकना भी संभव नहीं हो रहा है। अब बड़ी बीमारियों के लिए तो हजारों की विवस्था किये बिना सैकडों इंजेक्शन लगवाए बिना छुटकारा नहीं। विचारने की बात है कि आखिर ऐसा क्यों हो गया। साधन बढ़ने के साथ साथ स्वास्त का स्तर बढ़ना चाहिए था। पर उल्टी गंगा कै से बहने लगी। लोग इस प्रकार कमजोर क्यों होते चले गए। महिलाएं घर का काम का सभालते हुए पुरुषों के साथ खेती बाड़ी के कठोर परिश्रम में सहायता करती थे। प्रसाव होते रहते थे। और किसी कश्टकर स्थिती का अनुभव न होता था। खाने को रूखा सूखा दाल दलिये जैसा भूजन। फिर भी निरोग और रिश्ट पुष्ट। आज परिश्रम भी कम, खादे पदार्थ भी मूल्यवान, सुविधाई भी अधिक। चिकित्सा के साधन भी बहुत। फिर भी महिलाओं के स्वास्थ बेतरा गिरते चले जा रहे है रंग रोगन करके किसी प्रकार चेहरे का टुकडा ही कुछ आकरशक सा बना रहता है। बाकी भीतर देखा जाए तो बिल्कुल खोकलापन। सामाने दुरबलता की शिकार, रक्त की कमी, मुत्र रोगों की व्यथा या आए दिन की शिकायते हैं, जिनसे हमारा महिला समाज ग जिगर जैसे उदर रोगों में 90 प्रतिशत बच्चे ग्रसित मिलेंगे। दवादारों के बलबूते किसी प्रकार जिन्दा रहे गए, तो बड़े होने पर उनका कोई उजवल भविश्य नहीं बन पाता। विचारनी प्रश्न है कि आखिर ऐसा उलट-उलट क्यों हो गया सौ वर्श के भीतर देखते देखते स्थिती में भारी अंतर आ गया। इस स्यदे पुराने समय के साथ तो तुल्ला की ही कैसे जाए। जिन्शूर वीरों, स्वस्थ और समर्थ व्यक्तियों से हर घर शोभाय मान था। उनका प्रताप ही देश को उन्नती के उच्च शिखर तक पहुचाने में समर्थ हुआ था। सतियोग त्रेता के पराक्रमी वीर नागरेकों की बात जाने दें और केवल पांच हजार वर्ष पूर्व महाभारत काल के भीम, अर्जुन, अभिमन्यों, कर्ण, भीश्म, द्रोन, कंस, चानूर जैसे योधाओं की ढूंड खोज कर तो सारे इतिहास में उन्ही का बाहुल्य मिलेगा। पृत्वी राज, आलहा उदल, राणा सांगा, श्रिवाजी जैसे बलवान व्यक्तितों कुछ शताब्नियों पूर्वतक मौजूद थे। अब वैसा कुछ भी दिखाई नहीं पड़ता। सब जगह खोकलापन ही दीख हक्रीम डॉक्टरों की दुकानों पर अस्पतालों में मक्यों की तरह भिनविनाते और सड़ते मरते असंख्य नर्नारियों के समोह कहीं भी देखे जा सकते हैं। मनेश जैसा बुद्धी प्रधान प्राणी अपने कर्तित्व, पुर्शार्थ और विचारना के आधार पर लाखों वर्षों से निरंतर आगे बढ़ता चला गया है। एक-एक करके प्रवती के अनेक मन्जिलें उसमें पूरी की हैं। वह प्रकृती से लड़ा है, परिस् इछले दिनों क्या गड़बढ हो गई, जिससे पीड़ी पर पीड़ी वक्रमशा, अधिक दुर्बलता और अधिक रुग्णता का शिकार बनता चला जा रहा है। तलाश करने पर एक योत्तर सामने उपस्तित होता है कि आहर विहार संबंधी हमारे स्वाभाविक ग्रिष् आराम तलबी में बडपन मानने की प्रवृत्ति बढ़ी। जीब के विविद विधी स्वाधूं के पीछे आहर की स्वाभाविक्ता और सात्विक्ता नश्ट कर दी गई। तीन चौताई आहर अभक्ष्य स्तर का खाया जाने लगा। समय, मात्रा, स्वच्चिता की बात ही भूल गये। जिव्वा का चटोरापन जिधर नचाता रहा, कट पुतली की तरहर नाचते रहे। व्यंजन खाने वालोंने अपने को भाकिशाली माना। देखने वालोंने लार टपकाई और सस्ती भूंडी शकल बना कर बरने के लिए और भी अधिक गहरा गढ़्धा हलवाईयों, होटलों और चाट पकोड़ी की दुकानों पर ऐसे ही स्वास्त के चौपट करने वाले उपहार लाखो टन नित्य बनते हैं और इन जिव्वा लोलूप लोगों के पेट में प्रवेश करके स्वास्त की संपत्ति का पाचन प्रक्रिया का सत्यानाश करते चले जाते हैं नशेबाजी एक अध्वुत विपत्ती है उसमें न स्वाद, न रंग, न रू, न गुण, न कुछ न कुछ पैसा, खून, मस्तिश्क, चरित्र, चारो को ही बुरी तरह जलाने की बात सर्ववेदित है फिर भी न जाने कौन सा कैसा दुरभाक्य मनुशी के मन में खुस पड़ा कि जिसे देखो वही नशेबाजी का शिकार दिखाई पड़ता है शराप, गांजा, अफीन, चरस, भांग की कितनी बड़ी खपत है इसे भयावह, सरकारी आकडों और विक्रेताओं के हिसाब किताब से भली प्रकार समझा जा सकता है सबसे उपर तमाखु है, उसके बारे में तो कहना है क्या, बीड़ी, सिगरेट, खानी, सुंगनी, चिकनी, सब मिलाकर इनका इतना प्रचलन है कि अधिकांश लोगों को इसके बिना चैन नहीं स्त्री बच्चों की थोड़ी संख्या निकाल दी जाए, तो फिर ऐसे व्यक्ति मुश्किल से ही ढूंडे मिलेंगे, जो किसी प्रकार का नशा न करते हूं इसमें आर्थिक अपव्याय इतना होता है कि यदि इस रकम को बचा लिया जाए, तो इसी से देशभर की शिक्षा विवस्था बन सकती है शारेरिक द्रिष्टी से यह कहा जा सकता है कि लगभग एक चौथाई जीवन नशे बाजी में घड़ जाता है और लगभग एकतिहाई रोग इसी के कारण होते है मन की अपवित्रता, उत्तेजना, आवेश, वासना, क्रोध, निश्ठुरता जैसे कितनी ही ऐसी बुराईया उत्पन्न होती है जो नशे बाज को चारित्रिक द्रिष्टी से गया गुजरा और सामाजिक द्रिष्टी से बहुत हद तक अवांचनी व्यक्ति बना देती है विचारनी बात है कि क्या इतनी बुराईयां और हानियां जानते हुए भी जो नशेबाजी करते हैं उन्हें बुद्धिमान कहा जाए यदि उनका मस्तिष्क तीवर भी मान लिया जाए तो भी इतना तो स्वीकार करना ही होगा कि समझदारी का ठीक से उपयोग नहीं किया गया दिमाग में अकल का होना ही काफी नहीं उसका सही तरीके से उपयोग कर सकना भी जरूरी है जो अकलमंद होते हुए बेअकल के काम करें उन्हें क्या कहा जाए कामुक्ता की आग बालकों को छोटी उमर में ही जुलसानी लगती है हत्यारे फिल्म इस दिशा में बढ़ चड़ कर शूर वीर्ता दिखा रही है उनकी कर्तूत अपने आप में अद्भुत है छोटे बालकों को कुछेश्टाओं, काम, क्रीडाओं इस प्रयोजन के लिए रचे गए कुछ अकरों की पूरी पक्की शिक्षा गंदगी फिल्मों में मिल जाती है इस तरह बच्पन में जबकि उनके स्वास्त का मूल ब्रह्म्य चर्य परिपक्व होना चाहिए था उद्वेग्न होने लगता है कामुकता के विचार कच्चे मस्तिश्कों में बुरी तरह उबलते हैं उनके दुश्परिनामों का उस कच्ची उम्र में ज्यान नहीं होता कुविचारों को रोकने और काटने की कला भी विस्तृत नहीं होती फलस्वरोप सपने मूर्त रूर धारन करते हैं चोटी आयू के बालक कई तरह के लज्जाजनग अश्टील कृत्य गुपचुप करने लगते हैं और उनके स्वास्ति की जड़ पर कुठारा घाक आरंभ हो जाता है वासना भड़काने वाला साहित्य बुक सेलरों की दुकानों पर भरा पड़ा है प्रकाशक लोग अब उसी तरह की चीज़ें आधी दूफान की तरह छापते हैं क्योंकि उन्हीं की विक्री अधिक है उन्हीं से लाव अधिक है फोटो वाले पटरी पर बैठने वाले पुस्तक विक्रेताओं की पोटली पर एक बार दृष्टी डाल लीजिए उसमें इसी प्रकार की कामोतेजक, गंदगी, बेहुदी किताबें भरी पड़ी होंगी क्या छोटी उम्र के, क्या बड़ी उम्र के, सब ही ने खरीदते हैं सिनेमा की तस्वीरों की, नटों और नटनेयों की कर्टूतें, उचलकूद एवं विशैले कटाक्ष सिखाने वाली गंदी कहानियों से सुसजित पत्र-पत्रिकाओं की भरमार है तस्वीर और कैलेंडर वाले ऐसे ही चित्र प्रकाशिक करने में जुटे हैं इस प्रकार लगता है कि फिल्म और प्रेजग्यान समवर्धन में समर्थ दो महान माध्यमों को काम दिवताने खरीद लिया हो बड़ी आयो के लोग इस संबंद में छोटी आयो वालों की अपेक्षा कहीं अधिग अज्यानी बने हुए हैं विवाहकार्थ कामुक्ता की अनियंत्रित पूर्थी माना जाने लगा है लोग अपने शरीर की संचित जीवन शक्ती को गंदी नाली में बहा देना ही कोई बड़ा पुरुशार्थ अत्वालाप मानते हैं व्यविचार की प्रवृत्ती बढ़ रही है शील की उपेक्षा की जा रही है और विलास को प्रमुक्ता मिल रही है मर्यादाएं छोड़कर उश्रंखल और निरलज बनते चले जा रही है इसका दुश्प्रभाव मन, चरित्र और स्वास्थ पर पढ़ना ही है सैयम के बिना शक्ती का संचय कहां शक्ती की पूंजी जब इस तरह लुटाई जा रही हो तो स्वास्ती की सुरक्षा एवं परिपुष्टता के लिए उसे कैसे बचाया संग्रह किया जा सकता है